ज्ञान की बात कहीं भी सुनने को मिले तो सुन लेना चाहिए। आज मैंने दो अलग अलग इंटरव्यूज सुने और उनमें जो मैंने सुना वो आपको उसका निचोड़ मैं आपको बता रहा हूँ। एक इंटरव्यू मैंने सुना Ashutosh Rana का, जिसमें वो एक बहुत अच्छी बात कह रहे थे। वो कहते हैं कि पाँच हज़ार स्क्वायर फीट का अगर आपका घर है, उदाहरण के लिए दे रहे थे, तो 500 स्क्वायर फीट में तो आप रहते हैं, बाकी के साढ़े चार हज़ार स्क्वायर फीट में आपका अहंकार रहता है। कहने का मतलब ये है कि जिस तरह से बासी खाना खाने से हमारा तन रोगी हो जाता है, वैसे ही ज़रूरत से ज़्यादा पैसा कमाना हमारे मन में कई तरह के रोग दे देता है, क्योंकि उसमें अहंकार भरने लगता है और फिर हमारा शरीर लाइलाज हो जाता है मानसिक रूप से, और तन के तो इलाज फिर भी मिल जाते हैं लेकिन मन के इलाज नहीं मिलते। अब ये बात मैं आपको क्यों कह रहा हूँ, क्योंकि इसके बाद मैंने जैसे ही स्विच किया तो सामने आ गया Karan Johar का एक छः सात महीने पुराना इंटरव्यू। उसमें वो आदमी ये बता रहा था कि कैसे किसी के फ्यूनरल पर जाते जाते, क्योंकि उसके साथ जो bollywood के सो कॉल्ड पॉपुलर सरनेम वाली दो स्टार वाइफ्स थीं, उनके बीच डिस्कशन ये हो रहा था कि जा तो हम किसी के मरे में रहे हैं, पर तुमने कौन सा ज्वेलरी पहना है, कौन सा जूता पहना है, कौन सा आ, सूट पहना है। और किसी के मरने में जब जाते हैं आप शोक व्यक्त करने, उस समय ऐसा डिस्कशन चल रहा था। तो उस शख्स ने कहा कि भाई मैं ऐसा मौका भी क्यों छोड़ूं, और मुझे fabulous lives of star wives जो उनका शो था उसका आइडिया आया। तो मुझे लगा कि एक ही bollywood में कितनी अलग अलग तरह की सोच हैं। एक तरफ Ashutosh Rana जैसे लोग हैं जो कम से कम बात तो कर रहे हैं पैसे को कम अहमियत देने की, अगर व्यक्ति विचार ला रहा है तो शायद कभी करेगा भी, और दूसरी तरफ एक व्यक्ति है जो किसी के मरने में भी जा रहा है तो वहाँ व्यापार ढूंढ रहा है। तो ये वो फ़र्क है जो अक्सर लोगों के चेहरों पर दिख जाता है। और मेरी ये कोशिश रहती है कि जब भी मैं किसी को सुन रहा हूँ तो उसमें से निचोड़ की बात ज़रूर निकालूं, और कई बार मैं तुलनात्मक अध्ययन भी करता हूं, जैसे मैंने आपके सामने रखा। अब आप बताइए कि अगर किसी ऐसे शख्स की सोच है, मतलब ऐसी सोच है कि मैं किसी के मौत में जा रहा हूं, गमी में जा रहा हूं, शोक व्यक्त करने जा रहा हूं, और यहाँ से भी मैं कुछ ऐसा निकाल कर ले आऊं कि जिससे मेरा व्यापार चलने लगे, तो ऐसी सोच को आप क्या कहेंगे, क्या समझते हैं आप ऐसे लोगों को? तो Karan Johar का अक्सर बहुत मजाक बनाया जाता है पूरे मीडिया में, सोशल मीडिया में। Karan Johar का ही मजाक क्यों बनाया जाता है? Ashutosh Rana का मजाक क्यों नहीं बनाया जाता? क्यों नहीं बनाया जाता? क्योंकि जब आप काम ऐसे करेंगे, बातें ऐसी करेंगे, और ये कंपैरिजन मेरे लिए सामने इसलिए आ गया क्योंकि मैं Ashutosh Rana का इंटरव्यू देखते देखते मैंने अचानक से चैनल स्विच किया तो सामने Karan Johar था और Karan Johar के मुंह से ये निकल रहा था। तो कहीं ना कहीं आप दुनिया में, समाज में जो उपहास का पात्र बनते हैं उसके पीछे खुद आप ही वजह होते हैं। आप सोचिए, ऐसे किसी इंसान के बारे में कोई अच्छे शब्द कैसे कह सकता है जो मजाक उड़ा रहा हो किसी ऐसे समय का जब हम किसी के मजाक नहीं उड़ा सकते, किसी के शोकाकुल कोई परिवार है या हम शोक व्यक्त करने जा रहे हैं तो हम ये मजाक नहीं उड़ा सकते, क्योंकि ये समय सबके जीवन में आता है। लेकिन आप सोचिए कि ऐसे मौक़ों से भी लोगों को शो के आइडियाज़ आते हैं और ऐसे मौके पर भी लोग सोचते हैं कि कैसे मैं पैसा कमा लूँ, भले मैं उसमें कुछ कूड़ा दिखा रहा हूँ। तो अक्सर ऐसा होता है हमारे आसपास। कोशिश करेंगे ऐसी बातें आपके लिए निकाल कर लाते रहें, क्योंकि हो सकता है आपके आंखों के सामने से भी ये दोनों इंटरव्यू गुजरे हों, लेकिन आप उतना कंपैरिजन ना कर पाए हों। उम्मीद है ये कंपैरिजन पसंद आया होगा। अगर आप आगे भी इस तरह के वीडियोस देखना चाहते हैं तो मुझे ज़रूर बताएं। कोशिश करेंगे ऐसी कुछ जानकारियाँ और निकाल के लाते रहें, ताकि लोगों का अध्ययन करते करते हम ये सीख सकें कि हमें किससे क्या सीखने की ज़रूरत है। और bollywood में भी कुछ ऐसे लोग हैं जिनसे आप सीख सकते हैं, और मुझे लगता है Ashutosh Rana उनमें से एक हैं।